सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो भाई आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2022 Hyundai Creta के facelift के बारे में, और मैं आप लोगों को यहाँ पर दो वेरिएंट्स कंपेयर करने वाला हूँ। एक का नाम है प्राइम और दूसरा का नाम है स्टाइल। और भाई इंडिया में ये जो नाम है वो नहीं आने वाले हैं, वो डिफरेंट नाम से आने वाली है। ये गाड़ी इंडोनेशिया में लॉन्च हो चुकी है और भाई इन नाम से लॉन्च हुई है, प्राइम और स्टाइल, बट इंडिया में डिफरेंट नाम से लॉन्च होगी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यार मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई मेरे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लो यार, क्योंकि हम दस हज़ार सब्सक्राइबर्स के काफी ज्यादा करीब हैं और अगर आप लोग यार इस चैनल के सब्सक्राइब बटन को हिट कर दोगे तो मेरे लिए बहुत ज्यादा सपोर्ट हो जाएगा। और वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को ये भी बताने वाला हूँ कि ये कब लॉन्च होने वाली है, किस प्राइस पॉइंट पे ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है। तो भाई वीडियो को एंड तक जरूर देखना है ताकि आप कोई भी चीज मिस आउट नहीं करो। मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि Hyundai की Creta इंडिया में बहुत ज्यादा जल्दी लॉन्च होने वाली है और भाई मिड तक हमें देखने को मिल जाएगी 2022 के। तो भाई अगर आपका कोई दोस्त है या भाई आप खुद हो जो Hyundai की Creta लेने वाले हो या भाई लेने की सोच रहे हो, तो भाई थोड़ा सा होल्ड कर लो, क्योंकि 2022 के मिड तक एक नया जनरेशन आ जाएगा और भाई नया जनरेशन लेना ही फायदेमंद होगा इस टाइम आप लोगों के लिए। तो भाई आप लोगों ने इस गाड़ी के डिजाइन तो देख ही लिए होंगे, मैंने भी इसके ऊपर वीडियोस बना रखी थी जिसमें काफी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों ने दिया है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दो वेरिएंट कंपेयर करने वाला हूँ, top of the line variants हैं प्राइम और स्टाइल, जो दोनों ही हैं वो टॉप ऑफ द लाइन है, कोई ऐसा मेजर डिफरेंस दोनों में हमें देखने को नहीं मिलता है, बट कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो दोनों में डिफरेंट हमें देखने को मिल जाते हैं, वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। देखो अगर मैं एक्सटीरियर की बात करता हूं तो यार बेसिकली पूरा सेम ही डिजाइन है, जैसा कि आप लोग फोटोज में भी देख पा रहे होगे, लेकिन प्राइम वेरिएंट जो है उसमें थोड़े से ज्यादा लुक में अपग्रेडेशन करी गई है। जैसे कि मैं आप लोगों को बताऊं कि दोनों ही गाड़ी में हमें स्किड प्लेट देखने को मिल जाती है फ्रंट बम्पर पे, लेकिन प्राइम की अगर मैं आप लोगों से बात करता हूं तो प्राइम पे जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि एक नीचे कलर की रेड लिप की अंडरलाइन दे रखी है, जो भाई जताता है कि हाँ भाई ये जो है एक प्राइम वेरिएंट है। और भाई ये चीज जो है स्टाइल ट्रिम में मिस करी गई है। अभी मैं आप लोगों को बताता हूं तो रियर बम्पर में भी भाई सेम ही चीज करी गई है। प्राइम में हमें रेड कलर का देखने को मिल जाता है, लेकिन स्टाइल में हमें देखने को नहीं मिलता है। अब जैसे कि आप लोग स्टाइल ट्रिम में देख पा रहे हो कि इमेजेस में कि गाड़ी जो है वो व्हाइट कलर की है एक्सटीरियर में, लेकिन जो उसके पिलर्स हैं वो सिर्फ ब्लैकआउट करे गए हैं। लेकिन वही मैं अगर आपसे प्राइम की बात करता हूं तो प्राइम में हमें रूफ भी ब्लैकआउट देखने को मिल जाता है, जो कि एक डुअल टोन अपीयरेंस देता है गाड़ी को। दोनों ही गाड़ियों में हमें पूरी ब्लैकआउट ग्रिल देखने को मिल जाती है ग्लॉस फिनिश में। और जैसे कि आप लोगों को पता है यार, जो नई वाली टूसॉन आई है उसी में एक एच एम्बलम का ग्लॉस फिनिश दे रखा है क्रोम का, बिल्कुल वैसा ही दे रखा है इस गाड़ी में भी, ऑलमोस्ट सिमिलर ही लगती है अगर मैं बात करता हूँ टूसॉन से दिखने में। अब भाई फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं भाई, जिसका सबसे बड़ा यहाँ पर बात है कि भाई फीचर्स में क्या डिफरेंस हमें देखने को मिलेगा। मैं आप लोगों को बताऊं तो स्टाइल और प्राइम दोनों ही हेवीली लोडेड फीचर्स के साथ हमें देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे स्टाइल जो है वो कुछ फीचर्स मिस आउट कर देती है, जो कि भाई काफी ज्यादा बड़े फीचर्स में कहूंगा।
पैनोरामिक सनरूफ नहीं है इस गाड़ी में। इसमें हमें बिल्ड इन एयर प्योरीफायर देखने को नहीं मिलता है, जो कि हमें प्राइम में देखने को मिल जाता है। प्राइम वेरिएंट में हमें एलईडी इंटीरियर इल्यूमिनेशन भी देखने को मिल जाता है। भाई स्टाइल में जो है वो सिर्फ हेलोजन लाइट्स हमें देखने को मिल जाती हैं, जो कि कहीं ना कहीं एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देता है। अब भाई आप लोगों को इन सब चीज़ों से समझ में आ गया होगा कि स्टाइल जो है वो थोड़ा सा लोअर वेरियंट है और प्राइम जो है वो थोड़ा सा अपर वेरियंट है। इंटीरियर की भी इमेजेस मैं आप लोगों के लिए डाल देता हूँ, आप लोग देख पा रहे हो कि इंटीरियर में हमें दोनों ही गाड़ियों में कैसा देखने को मिल जाता है। ऑलमोस्ट सिमिलर ही इंटीरियर है, कोई ज़्यादा और चीज़ों में डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता है। अब मैं Creta के आप लोगों को पावर ट्रेन और ट्रांसमिशन ऑप्शन के बारे में बताऊं तो भाई अगर इंडोनेशिया की बात करता हूं तो 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑप्शन में दिया गया है, जो कि 6 स्पीड मैनुअल और सीवीटी ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ दिया गया है इंडोनेशिया वाले कस्टमर्स को। बट अगर मैं इंडियन स्पेक मॉडल की बात करता हूं तो इसमें हमें दो इंजन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। एक होने वाला है 1.5 लीटर का सीआरडीआई डीजल यूनिट और एक होने वाला है 1.4 लीटर का जीडीआई टर्बो पेट्रोल इंजन। अब डीजल की बात करते हैं तो उसमें हमें 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स। वहीं अगर मैं पेट्रोल यूनिट की बात करता हूं वो सिर्फ और सिर्फ 7 स्पीड डीसीटी ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ एज अ स्टैंडर्ड ऑफर करा जाएगा। अब भाई आप लोग सोच रहे होगे कि भाई कितने प्राइस में ये गाड़ी आने वाली है, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। अब प्राइस के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करता हूं तो भाई 11 से लेके 18 लाख तक ये गाड़ी हमें देखने को मिल जाएगी। अब बहुत लोग क्यूरियस होंगे कि भाई लॉन्च कब होने वाली है, तो भाई लॉन्च जो है वो ऐसा बताया जा रहा है अप्रैल में होने वाली है, लेकिन अप्रैल में होगी नहीं जहाँ तक मेरे को पता है, ये मिड में ही देखने को मिलेगी हमें जून के आसपास। तो आप लोग जून के आसपास थोड़ा सा वेट कर लो अगर गाड़ी लेने की सोच रहे हो तो। तो चलो यार आज की वीडियो में बस इतना ही और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।